शिर्नगर शैशन कोट ने बुद्वार को आतंकवादी बिट्टा कराटे के खिलाप मुकदमा शुरू किया जिसने 1990 के दशक में 40 से अधिक कश्मीरी पंडितों की हत्या करना कबूल किया था पीडितों में से एक सतीस टिक्कू के परिवार की पिटिशन के बाद करीब 31 साल बाद मामले की सुनवाई शुरू हुई हाली में फिल्म दे कश्मीर फाइल्स के रिलीज के बाद घाटी से कश्मीरी पंडितों के पलायन के दोरान कई कश्मीरी पंडित परिवार अपने कस्टों की भयावे दास्ता बताने के लिए सामने आये हैं एक कश्मीरी पंडित संक्थन ने भी 1989-90 के दोरान कश्मीरी पंडितों की सामुई खत्याओं और नर्साहर की Central Investigation Bureau यानि CBI या National Investigation Agency यानि NIA द्वारा जाज की मांग करते हुए सुप्रीम कोट में एक क्यूरेटिव पेटिशन दायर की थी Roots in Kashmir द्वारा दायर पेटिशन ने 2017 में पारित टाप कोट के ओर्डर को चुनोती देते हुए पेटिशन को खारिज करने को कहा पेटिशन में संदर्वित उधारन 1989-90 से संबंदित है और तब से 27 वर्ष से ज़्यादा वक्त भी चुका है कोई सार तक मकसद सामने नहीं आएगा क्योंकि इस देर के मोड़ पर साक्षे उपलब्द होने की संभावना नहीं है पेटिशन में 1989-90, 1997 और 1998 के दोरान कश्मीरी पंडितों की हत्याओं की सेकड़ों F.I.R. के लिए यासिन मलीक और फारुक एमट डार, उर्पुक बिट्टा कराटे, जावेद नालका और अन्ने के खिलाब मुकदमा चलाने की मांग की गई थी और जो लगबग तीन देशक के बाद भी जमू कश्मीर पुलिस द्वारा बिना जाच किये हुए पड़ी हुई है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बुक पेज लाइक जरूर करें पर इंपर्टिसमेंट प्लीस कॉंटेक्ट 705-109-1811